सो, कहानी की शुरुआत होती है एक दिन एक क्लासरूम से, जहाँ पे टीचर सभी बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं और सभी बच्चे उनके क्वेश्चंस के आंसर भी कर रहे होते हैं और सब अच्छा होता है। लेकिन उन्हीं में से एक ऐसा लड़का होता है जो कि बिल्कुल शांत बैठा होता है, जो कि किसी सवाल का जवाब नहीं दे रहा होता, वो अपने आप में ही गुमसुम सा बैठा था। लेकिन टीचर ने ये बात पहले दिन ही नोटिस कर ली थी कि पता नहीं इस बच्चे को आखिर हुआ क्या, आखिर ये ऐसा क्यों रिएक्ट कर रहा है। और उसके बाद टीचर जी जब क्लास ख़त्म हो गई तब उन्होंने छुट्टी में उस लड़के को अपने ऑफिस में बुलाया और उससे पूछा कि सभी लोग अच्छे खुशी थे और जवाब भी दे रहे थे, सब मज़े कर रहे थे, तो फिर आखिर तुम इतने उदास से क्यों बैठे थे, क्या तुम्हारे साथ कोई प्रॉब्लम है या तुम्हें कोई दिक्कत है? तो उस लड़के ने कहा कि सर जी, मेरे पास्ट में मेरे साथ कुछ ऐसे इंसिडेंट हुए हैं जिनके कारण ये दो, जो मैं दुखी हूँ ये मेरे को होना पड़ रहा है। सो सर ने ये बोल के उसने बोला ठीक है बेटा जाओ। तब तो सर ने कुछ भी नहीं कहा। उसके बाद शाम को सर ने किसी से बोल के उस लड़के को अपने घर पे बुलवाया। सर बहुत नेक दिल के इंसान थे और जैसे ही शाम को वो लड़का उनके घर पे आया, सर जी ने वो अपने कमरे में उसको बुलाया उसने और कहा आओ बेटा बैठो। और ये बोल के वो खुद किचन में जाने लगे और किचन में जाके शिकंजी बनाई और उन्होंने शिकंजी में जानबूझ के नमक थोड़ा ज़्यादा डाल दिया। फिर वो लड़के के पास शिकंजी को लेके गए। तब लड़के ने शिकंजी का पहला घूंट लिया ही था कि उसका ज़्यादा नमक के कारण ऐसा सा मुंह बन गया। फिर सर ने बोला क्या हुआ, शिकंजी ख़राब है? तो लड़का बोलता है नहीं सर जी, शिकंजी तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नमक थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है। उन्होंने बोला अच्छा तो तो ये ख़राब हो गई होगी। लड़के ने बोला नहीं नहीं सर जी, ख़राब नहीं हुई। उन्होंने बोला कि नहीं नहीं ये ख़राब हो गई होगी, इसमें नमक ज़्यादा है, लाओ मैं इसको फेंक देता हूँ। उस लड़के ने कहा नहीं। तभी लड़का सर जी से बोलता है कि नहीं सर, ये शिकंजी ख़राब नहीं है, अगर इसमें हम केवल थोड़ी सी चीनी और मिलाएं तो ये शिकंजी दोबारा से बहुत बेहतरीन बनाई जा सकती है। सर ने बोला बहुत अच्छी बात कही तुमने। और सर हाल सीरियस हो गए। सर ने बोला कि जब तुम्हें इतनी अच्छी बात मालूम है तो फिर इसको अपने जीवन में क्यों नहीं उतारते? ये शिकंजी है तुम्हारा जीवन और ये नमक है तुम्हारे जीवन के पास में कुछ हुई हुई घटना। और जब तुम्हें मालूम है कि इन नमक को शिकंजी से नहीं हटाया जा सकता, लेकिन अगर ऐसे ही बैठे रहोगे तो वो तो जीवन तो हमेशा आपका सॉल्टनेस से भरा रहेगा। लेकिन अगर आप उसमें थोड़ी सी मिठास और डाल दो, थोड़ी सी शुगर और डाल दो, तो आपका जीवन बहुत सुंदर हो सकता है और बेहतरीन हो सकता है। ये सब बातें सुन के और समझ के जो लड़का है वो समझ गया कि सर उसको क्या समझाना चाहते हैं। और फाइनली उसने सर से कहा सर आज के बाद मैं अपने पास्ट के कोई भी चीज़ का रिग्रेट नहीं करूँगा और कभी भी बुरा नहीं मानूंगा। आपने मुझे बहुत बड़ी सीख दी और इसके लिए बहुत बहुत thank you so much. So यही थी मेरी आज की कहानी। अगर आपको ये कहानी पसंद हो आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि आपको ये कहानी कैसे लगी।